जय हिंद प्यारे साथियों, मैं कुलदीप आपका स्वागत करता हूं आपके परिवार @ReasoningMathWallah, जिसे हम लोग प्यार से रामवाला कहते हैं। तो साथियों, अगर आप तैयारी करते हैं ctet का, तो ctet का एग्जाम है, ठीक है। तो आप, आप लोग एक बार कमेंट करके ये बताइएगा कि आप लोगों का सेंटर कहाँ कहाँ गया है और आप लोग कहाँ कहाँ से हैं, ठीक है साथी। तो दोस्तों, आज मैं बताने जा रहा हूँ आपको 2023 जुलाई 2023 में जो आया हुआ क्वेश्चन है math का, उससे मैं बताऊंगा। और एक आपसे गुजारिश है कि मैं क्वेश्चन बोर्ड पे एडिट करके नहीं लगा पाऊंगा, तो आप लोग अपना क्वेश्चन बुक से देख लीजिएगा, लेकिन मैं तरीका और जो लगाने का एक अच्छी तरीका और ट्रिक्स बताऊंगा आपके इस वीडियो में, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन लिखा है कि किसी भी त्रिआयामी आकृति है और लिखा है कि घन, घनाभ, गोला है और फिर क्या बेलन है। तो मेरे भाई क्या होता है कि घन, जैसे ऑप्शन दिया है, एक हो गया घन, घनाभ और क्या है बेलन, बेलन और है गोला, ठीक है, गोला मेरे भाई। तो त्रिआयामी क्या होता है और दो आयामी जिसे बोलते हैं टू डायमेंशन और बोलते हैं थ्री डायमेंशन। तो मेरे भाई जिसे हम आकृतियों द्वारा दर्शाते हैं, जिसे हम फिगर पे दर्शाते हैं, उसे हम दो आयामी या टू डायमेंशनल फिगर बोलते हैं। जिसे, अ, जैसे टू डायमेंशनल जो आकृति होता है उसका केवल और केवल हम क्या निकाल सकते हैं, क्षेत्रफल। और जिस भी आकृति का अगर हम आयतन निकालते हैं, जिसका, जिसका आयतन निकलता है वह त्रिआयामी होता है, जिसे थ्री डायमेंशनल फिगर बोलते हैं मेरे भाई, थ्री डी बोलते हैं, ठीक है। या ये भी कह सकते हैं कि थ्री डायमेंशनल उसे बोलते हैं जिसका आकार होता है, जिसे हम छू सकते हैं, जिसे हम पकड़ सकते हैं, उसे त्रिआयामी कहते हैं। जैसे ये आपका मार्कर है, इसे हम पकड़ सकते हैं, इसका लंबाई भी होता है, इसका चौड़ाई भी होता है, उसकी ऊंचाई भी होता है। जैसे फिगर कुछ यूँ रहता है, ठीक है। ये तीनों आपस में नब्बे नब्बे अंश पे रहते हैं, ठीक है। एक हाइट हो गया तो एक लेंथ हो गया तो एक ब्रिथ हो गया, तो इसे बोलते हैं थ्री डायमेंशनल फिगर। तो थ्री डायमेंशनल फिगर का आप आयतन निकाल सकते हैं। तो ऐसे आकृति को हम बोलते हैं त्रिआयामी, जो कि घन का भी आयतन निकालते हैं, घनाभ का भी निकालते हैं, बेलन का भी निकालते हैं, गोला का भी निकालते हैं। घन कैसे होता है, जैसे आप लूडो का पासा देखे हैं मेरे भाई, तो लूडो के पासा घन की आकृति का होता है जिसे हम छू सकते हैं। और घनाभ क्या होता है, घनाभ जैसे बर्फ़ी आप देखे हैं, ठीक है, या फिर जैसे डब्बा आते हैं, मोबाइल का डब्बा हो गया, मोबाइल हो गया, ये क्या है, घनाभ हो गया। बेलन क्या होता है, जैसे ये भी बेलन हो गया, सिलेंडर आपका हो गया, या फिर और भी आकृति जैसे पाइप वाइप होते हैं, वो सब बेलन के आकृति में आते हैं जिसका हम आयतन निकाल सकते हैं। और गोला क्या होता है, जैसे बॉल हो गया, लड्डू हो गया, वो किसी न किसी चीज़ से मिलकर बना हुआ है जिसका हम आयतन निकाल सकते हैं, उसे क्या बोलेंगे, इन सब चारों चीज़ों को त्रिआयामी यानी कि थ्री डी बोलेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो ये वाला ऑप्शन जो रहेगा वो आपका सही होगा मेरे भाई, ठीक है। तो इसे आप कर लीजिएगा बहुत। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। लिखा है कि लिखा कि यदि एक समांतर चतुर्भुज के सभी कोण बराबर हों तो वह एक आयत बन सक बन जाता है। और फिर लिखा है कि ये यदि एक पतंग के सम्मुख कोण बराबर हो तो वह एक बन जाता है। और एक है कि यदि एक आयत की सभी भुजाएं बराबर हों तो वह एक वर्ग बन जाता है। और एक लिखा है यदि एक समचतुर्भुज के सभी कोण बराबर हैं तो वह एक वर्ग बन जाता है। तो आज मैं बताऊंगा आपको चतुर्भुज के बारे में और चतुर्भुज और चतुर्भुज से जो रिलेटेड जितने भी आपके आकृति आते हैं उसके बारे में मैं बताऊंगा मेरे साथी, ठीक है। तो ये जुलाई 2023 का है, मिट गया, जुलाई 2023। देखो पहले होता है चतुर्भुज, चतुर्भुज, ठीक है। चतुर्भुज से दो आकृति आता है, एक को बोलते हैं समलंब चतुर्भुज। क्या बोलते हैं? समलंब चतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज। और एक होता है समांतर चतुर्भुज, ठीक है। अब क्या होता है मेरे भाई, समांतर चतुर्भुज भी दो प्रकार के होते हैं। एक को बोलते हैं सम चतुर्भुज, एक को बोलते हैं सम चतुर्भुज और एक को बोलते हैं आयत। आयत सम चतुर्भुज भी एक प्रकार का होता है जिसे बोलते हैं वर्ग, ठीक है। अब इसका फिगर कैसा होता है इसके बारे में भी मैं बताऊंगा आपको। तो देखो समांतर चतुर्भुज का फिगर जैसे मान लेते हैं ये हो गया आपका चतुर्भुज। चतुर्भुज कैसे होता है, चार आकृति होना चाहिए जैसे भी हो, ठीक है। लेकिन समांतर चतुर्भुज क्या होता है, आमने सामने की जो भुजाएं होते हैं वो क्या होते हैं, समांतर होते हैं। क्या होते हैं मेरे भाई, समांतर होते हैं, ठीक है। आमने सामने की भुजाएं क्या होती हैं, समांतर होती हैं। अब अगर एक कोण नब्बे अंश का बनेगा तो वह हो जाएगा आपका आयत। और ये समचतुर्भुज में क्या होता है कि चारों भुजाएं इसके बराबर होते हैं और विकर्ण एक दूसरे को समकोण पे काटते हैं। विकर्ण किस पे काटते हैं, समकोण पे काटते हैं। और उसके साथ साथ इसके विकर्ण दो बराबर भाग में काटते हैं। इसके विकर्ण बराबर नहीं होते हैं, समचतुर्भुज के विकर्ण बराबर नहीं होते हैं। और क्या होता है मेरे भाई, इसके जो साइड है ना सब चारों इक्वल होंगे, लेकिन इसके आमने सामने की साइड अगर इक्वल हो और कोण इसके नब्बे अंश पर हो, भुजाएं भुजाएं किस पर हो, नब्बे अंश पर हो, तो उसे आयत बोलेंगे। ये आपका आयत हो गया। इसमें विकर्ण क्या होता है, इसमें विकर्ण बराबर होता है मेरे भाई, ठीक है। तो इसे आयत बोलेंगे और इसे क्या बोलेंगे, समचतुर्भुज, जिसे इंग्लिश में रोम्बस बोलते हैं। अब आ गया आपका वर्ग।
वर्ग, वर्ग क्या होता है कि वह सभी समचतुर्भुज जिसका अगर, अगर हम जो भुजा उसका अगर नब्बे अंश कर दिए तो वह वर्ग बन जाता है और वर्ग की चारों भुजाएं बराबर होती हैं। उसके साथ साथ इसके जो भुजा होते हैं वो नब्बे अंश पे होते हैं और इसके विकर्ण भी इक्वल होते हैं और एक दूसरे, एक दूसरे को, एक दूसरे को बराबर भाग में डिवाइड करते हैं इसके विकर्ण, और विकर्ण भी बराबर होते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका फिगर। और जो पूछा है जैसे कि लिखा है इसमें कि यदि एक समांतर चतुर्भुज के सभी कोण बराबर हों तो वह एक आयत बन जाता है। जाहिर सी बात है मैं, मेरे भाई कि एक समांतर चतुर्भुज के सभी कोण बराबर हों, देखो बराबर हो गया कि नहीं, यहाँ पे देखो नब्बे अंश हो गया, ये भी नब्बे अंश, ये भी हो गया नब्बे अंश, ये भी हो गया नब्बे अंश, ये भी, तो आयत बन जाएगा ये। ठीक है, लेकिन एक चीज़ और है, एक चीज़ ये है कि अगर ये देखो कैसे, देखो चार यक्स बना, मान लेते हैं कि यक्स यक्स इसके एंगल हैं, अब बराबर क्या हो जाएगा तीन सौ साठ, तो चार नौ छत्तीस यानी कि नब्बे अंश ऑटोमेटिक हो जाएगा। कब? जब इसके एंगल चारों बराबर होंगे तब, तो ये ऑटोमेटिक आयत में आ जाएगा। तो ये आपका ऑप्शन सही होगा। ठीक है, अब आते हैं, आपसे पूछा सत्य नहीं है तो सत्य नहीं के बारे में आप देख लीजिएगा। ठीक है, अब आते हैं मेरे भाई, लिखा कि यदि सबसे अधिक और सबसे कम पाए जाने वाले रक्त समूहों का अनुपात क्या है, ये तो नहीं, अच्छा इसमें दिया है, ठीक है, आप देख लीजिएगा, ये ग्राफ वाला है। फिर नीचे लिखा है कि नीचे दिए गए पैटर्न में लुप्त संख्या क्या है, तो लुप्त संख्या ज्ञात करने का एक बेहतरीन तरीका है। उसमें देखिए लुप्त संख्या में क्या होता है, पहले आप डिफरेंस निकालिएगा, डिफरेंस नहीं, डिफरेंस अगर नहीं बनेगा तो फिर आप क्या कीजिएगा, उसमें अनुपात डिवाइड करके देखिएगा या किसी नंबर का मल्टीप्लाई करके देखिएगा, अगर आ जाए तो उससे चेक करिएगा। ठीक है, तो लिखा है एक छः पंद्रह, एक छः पंद्रह और है, और ये आपके छाछठ और फिर है इक्यानवे। देखो इसके बीच का अंतर पाँच का, इसके बीच का अंतर दस का, इसके बीच का अंतर बीस का, इसके बीच का अंतर पच्चीस का। तो इसके बीच का अंतर कितने का रहा होगा, इसके बीच का अंतर, इसके बीच का अंतर पंद्रह का और इसके बीच का अंतर बीस का रहा होगा। ये कितने का है, एक मिनट, अंतर से नहीं आ रहा। ठीक है, तो अब एक मिनट, गलती लग गया था। ठीक है, इसमें क्या ऐड करेंगे आपकी आएगा ये तो बीस, पच्चीस। अब देखिए यहाँ पे क्या रहा होगा, देखिए पाँच चार नौ और ये बीस कहाँ से, देखिए पाँच यहाँ पर ऐड हुआ है ना, गलत गड़बड़ा जाता है यार, रुक भी वीडियो थोड़ा देख लें पैटर्न। हाँ तो मेरे प्यारे साथी ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन और ये पूछा है कि इसके जगह पे कौन सा आंसर आएगा, ठीक है। तो देखो इसमें अगर हम पाँच ऐड करेंगे तो आपका छः होगा, और छः में अगर हम नौ ऐड करेंगे तो ये आएगा पंद्रह। अब यहाँ पे क्या ऐड करेंगे ये हमें अभी नहीं पता है, ठीक है, लेकिन पता कैसे करेंगे, इधर देखो आप, इसमें घटाएंगे तो आएगा ये आपका इक्कीस, ठीक है, और ये रहा आपका पच्चीस। तो हम क्या देखें कि इनके बीच का जो गैप है वो चार चार का है, ठीक है। तो यहाँ पर भी चार का गैप रहा होगा, रहा होगा कि नहीं रहा होगा। तो नौ में अगर चार जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा आपका तेरह। तो ये तेरह अगर इसमें पंद्रह में अगर हम जोड़ दें तो नेक्स्ट वाला नंबर आपका आ जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका पंद्रह तेरह हो जाएगा अट्ठाईस, क्या हो जाएगा अट्ठाईस। अब देखिए यहाँ पे ये वाला जो फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है चेक कर लेंगे एक बार। तो ये हो जाएगा आपका सात और ये हो जाएगा सत्रह। तो देखो इसके बीच का जो डिफरेंस चार का आ रहा है, आ रहा है ना, देखो इनके बीच का डिफरेंस चार चार का आएगा, चार चार का। जब ये सेम पैटर्न हो गया तो ये आपका आंसर सही हो गया। तो जो ऑप्शन में होगा उसे आप टिक करके अच्छे से अपने ctet के एग्ज़ाम को क्वालिफाई कीजिएगा और उसमें मेरिट लिस्ट में अपना नाम दर्ज कीजिएगा मेरे भाई। अब नेक्स्ट क्वेश्चन मैं बताने जा रहा हूँ आपको। ये क्वेश्चन आपको दो जुलाई 2023 वाले प्रीवियस ईयर पेपर में मिल जाएगा, ठीक है। अब लिखा है कि अमरनीत छत्तीस सर्वसम वर्गों को अलग अलग प्रकार के आयतों में व्यवस्थित कर रही है, वह इन वर्गों द्वारा अलग अलग प्रकार कितने प्रकार से कर सकती है। तो देखो छत्तीस है ना, तो छत्तीस को हम छत्तीस लाना है आपको, तो एक तो एक होगा तो एक छत्तीस होगा, ठीक। दूसरा क्या होगा, दो होगा तो ये हो जाएगा आपका अट्ठारह, ये अगर तीन होगा तो ये आपका हो जाएगा बारह, और ये अगर चार होगा तो ये आपका होगा नौ, और ये होगा अगर छः होगा तो ये होगा छः, छठवा के छत्तीस, देखो छत्तीस छत्तीस सभी में आ रहा है, ठीक है। तो कितने प्रकार से हो गया, ये पांच प्रकार से हम बना सकते हैं, व्यवस्थित कर सकते हैं। तो ये आपका ऑप्शन पाँच जिसमें होगा वही आपका सही होगा, ठीक है मेरे भाई। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये लिखा है कि सौ में एक पूर्ण संख्या जोड़ी जाती है, सौ में एक पूर्ण पूर्ण संख्या जोड़ी जाती है और फिर वही संख्या सौ में से घटा दी जाती है। इस प्रकार की प्राप्त हुई दोनों संख्याओं का योगफल क्या है। चलो अभी हम बता रहे हैं इसको।
लिखा है सौ में एक पूर्ण संख्या जोड़ी जाती है। मान लेते हैं मेरे भाई वो संख्या ए है, ठीक, सौ में हम जोड़ दिए, लोग जोड़ दिए, जैसे कहा है क्वेश्चन में उसी की तरह आप करिएगा, उससे ज़्यादा एक्स्ट्रा कुछ भी मत करने की कोशिश कीजिएगा। और फिर कहा है फिर वही संख्या सौ में से घटा दी जाती है, इस प्रकार प्राप्त हुई संख्या दोनों संख्याओं का योगफल है, जो दोनों संख्याओं का योगफल है। देखो इसमें अब कहा कि सौ में से घटा दो, घटा दिया। अब कहा है कि इस प्रकार जो संख्या मिल रहा है ये दोनों संख्याओं का योगफल है। तो जो कौन सी संख्या मिलेगा, तो जो संख्या मिल रहा है, ठीक है, वह क्या है, दोनों संख्याओं का योगफल है। तो आप इनको जोड़ दीजिएगा और क्या हो जाएगा, देखो ए से ये कट जाएगा तो ये आपका हो जाएगा दो सौ, ठीक है। तो दो सौ आपका क्या आ जाएगा, आपका ऑप्शन में जो दिया होगा वो सही हो जाएगा, ठीक है। और एक बात मैं आपको ये भी बता दूं कि किसी संख्या को अगर आप जोड़ते हैं उतनी संख्या फिर घटाते हैं तो वो संख्या में कोई डिफरेंस बस ये पड़ता है कि उसका दोगुना कर देंगे जो संख्या जिसमें आप जोड़ेंगे। जैसे पाँच सौ में जोड़ेंगे तो एक हज़ार हो जाएगा, है ना। पाँच सौ में कोई संख्या जोड़ें और उतने ही पाँच सौ में से घटा लिए तो क्या होगा, तो दो पाँच सौ का दोगुना कर देंगे तो वो आपका योगफल आ जाएगा उसी तरह, ठीक है। तो सौ था, सौ का दोगुना दो सौ हो जाएगा। ये ट्रिक है, इसमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है मेरे भाई। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि पाँच माइनस पाँच प्लस पाँच माइनस पाँच ऐसे करते हैं और पूछा कि विषम संख्या पदों का योगफल, योगफल है। जैसे लिखा है, देखो लिखा है मेरे भाई पाँच माइनस पाँच फिर प्लस पाँच फिर है मेरे भाई माइनस पाँच फिर प्लस पाँच फिर माइनस पाँच, ऐसे करते करते गया है और बोला है कि विषम संख्या, संख्या पदों का योगफल है। विषम संख्या पदों का विषम मतलब ये है कि आप विषम तक जाइएगा। जैसे मान लेते हैं पदों की संख्या सात है, ठीक, सात तक जाइएगा तो एक दो तीन चार पाँच छः और यहाँ पे हो जाएगा आपका सात, यहाँ तक हम मान लिए, ठीक है। तो देखो इसका योगफल अगर हम निकालेंगे तो कैसे निकलेगा, ये देखो कट गया, ये भी और ये भी, तो पाँच आ गया, ठीक है। तो पाँच आ गया, ऑप्शन आपका ये वाला सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में बताने जा रहा हूँ कि निम्नलिखित में से कौन सी व्यवस्था संख्याओं को आरोही और आरोही क्रम में। मेरे साथी जब भी दशमलव वाले क्वेश्चन आते हैं और ये पूछे कि कौन सा आरोही और कौन सा अवरोही होगा, उसमें छोटा और बड़ा एक देखने का बेहतरीन तरीका ये है कि पहली बात अगर पॉइंट वाले होंगे क्वेश्चन, ठीक है, पॉइंट वाले क्वेश्चन अगर आपसे पूछे और पूछे कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है, जैसे अगर ये दे दे और ये पूछे इसमें कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है, तो पहली बात ये संख्या जब सेम सेम होंगी, दशमलव के बाएं साइड वाली जो संख्याएं सेम सेम होंगी तो उससे हम बड़ा और छोटा का निर्धारण नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तब क्या करेंगे, पॉइंट के इधर वाला देखेंगे, ये दो है, ये जीरो है, ये सात है, ये एक है। अब देखो इससे ये पता चल जाएगा कौन संख्या बड़ी है कौन सी छोट है। तो जीरो वाला सबसे छोटा होगा, ये हो जाएगा। हाँ तो मेरे भाई अगर इसमें इस तरह से अगर आपको पहचानना होगा दशमलव की इस साइड वाले अगर नंबर सेम सेम है, तब आप पॉइंट के इस साइड दाएं साइड वाले को क्या करेंगे, जो पहला अंक होगा उसे आप देखिएगा तो दो है, जीरो है, सात है, एक है, इसमें सबसे छोटा आपको जीरो वाला दिखेगा तो ये छोटा हो जाएगा और जो सात वाला है वो सबसे बड़ा होगा, ठीक है। तो आपको आरोही और अवरोही क्रम में आप व्यवस्थित कर सकते हैं। आरोही क्रम में क्या होता है, पहले सबसे छोटा लिखते हैं, पहले सबसे छोटा जैसे ये लिखेंगे जीरो दशमलव जीरो सात, ठीक है, और ऐसे कर देते हैं। मुंह जिसके साइड खुला होता है उससे बड़ा बोलते हैं। तो ये हो गया। फिर आप लिखेंगे दस दशमलव एक दो पाँच, एक दो पाँच, फिर आपका आएगा दस दशमलव दो पाँच, फिर आपका आएगा दस दशमलव सात पाँच। इस तरह आप आरोही क्रम में कर सकते हैं। किसमें, आरोही क्रम में, आरोही क्रम, ठीक है, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं ascending order, sorry ascending order इसे बोलते हैं, ठीक है। इसी को बोलते हैं इंक्रीजिंग ऑर्डर। इंक्रीजिंग ऑर्डर आरोही क्रम को बोलते हैं और अवरोही क्रम को बोलते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर। जैसे अवरोही क्रम में क्या होता है, पहले सबसे बड़ा होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, छोटा, छोटा से बड़े की तरफ, कहाँ पर, बड़े की तरफ, किसमें, आरोही क्रम में। लेकिन इसमें क्या होता है, बड़ा से छोटा की तरफ चलते हैं मेरे भाई, छोटा की तरफ के तरफ, ठीक है। किसमें, आ अवरोही में, अवरोही, अवरोही को बोलते हैं अवरोही क्रम, इसको बोलते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। तो डिसेंडिंग ऑर्डर में क्या होता है, पहले बड़ा लिखते हैं, तो इसमें सबसे बड़ा क्या था, तो दस दशमलव सात पाँच था, फिर ऐसे डिसेंडिंग लेस देन, ठीक है, लेस देन होता है, इसमें क्या होता है, ग्रेटर देन होता है। अब देखो क्या होगा, इससे छोटा वाला आपका आएगा ये, फिर इससे छोटा आएगा आपका ये, फिर इससे छोटा आएगा आपका दस दशमलव जीरो सात जो भी है, ठीक है। तो इस तरह आप अवरोही और आरोही क्रम में कर सकते हैं। तो मेरे भाई कभी-कभी इंग्लिश नाम भी लिख देता है कि जैसे इसको बोलते हैं क्या, असेंडिंग ऑर्डर। तो असेंडिंग ऑर्डर में आरोही क्रम को बोलते हैं, या फिर बोलते हैं इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको अगर लिखना है तो लिखिए, ठीक है। और इसे क्या बोलते हैं, डिक्रीजिंग ऑर्डर, ऑर्डर किसको, अवरोही को, या डिसेंडिंग ऑर्डर बोलते हैं किसको, अवरोही को मेरे भाई, ठीक है। तो इस तरह आप आरोही क्रम और अवरोही क्रम में व्यवस्थित कर सकते हैं। अगर ये कुछ क्वेश्चन आते हैं फ्रैक्शन से या उसमें छोटा बड़ा अगर आपको पता करना है तो कैसे करते हैं, मैं आपको ये, ये वाला भी बता दे रहा हूँ, ठीक है।
जैसे भिन्न से क्वेश्चन अगर आपसे पूछे ctet में कि कौन सा भिन्न प्रॉपर फ्रैक्शन है, उचित भिन्न है, कौन सा अनुचित भिन्न है, कौन सा मिश्रित भिन्न है, तो इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे आपसे, तो क्या करना, ठीक है। देखो जब ऊपर वाला क्या हो, बड़ा हो, सॉरी छोटा हो, ठीक है, तो इसे बोलते हैं उचित भिन्न, उचित भिन्न, उचित भिन्न। उचित भिन्न में क्या होता है, अंश हमेशा हर से छोटा होता है, ठीक है, अंश हमेशा हर से छोटा होता है। अनुचित भिन्न में क्या होता है मेरे भाई, अनुचित भिन्न में अंश बड़ा होता है, अनुचित भिन्न, अनुचित भिन्न, ठीक है। अनुचित भिन्न में क्या होता है, अंश बड़ा होता है हर से। इस तरह के अगर क्वेश्चन आए तो आप ctet को, ctet में अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, अगर पूछे आपसे तो आप इसे करके आइएगा, ठीक है। अब देखो दो भिन्न का कंपेयर, कौन सा भिन्न बड़ा है कौन सा छोटा है, इसका कंपेयर करना भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। अगर लिखा हो सात बटे पाँच और लिखा हो आठ बटे मान लेते हैं सात, अगर आपसे पूछे कौन सा भिन्न इसमें से छोटा है कौन सा बड़ा है, तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई से करके लगाइएगा या फिर डिफरेंस मेथड होता है उससे भी लगा सकते हैं आप। तो मैं आपको क्रॉस मेथड बता रहा हूँ। ये हो जाएगा सात सते उनचास, ये हो जाएगा आपका चालीस। तो इसमें आप पहचान सकते हैं ना कि कौन सी संख्या छोटा है कौन सा बड़ा है। तो जो बड़ा होगा ना, ये देखो उनचास है, इस इसके डिनोमिनेटर्स यानी इसके हर से इसके अंश में मल्टीप्लाई करना क्रॉस मेथड होता है, और इसके हर से इस वाले अंश में, और अंश के सामने ऊपर ऊपर लिखना, तो जिसका अंश वाला बड़ा आएगा वह भिन्न बड़ा हो जाएगा। इस तरह आप छोटा बड़ा आप पता कर सकते हैं। इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं मेरे भाई, ठीक है। तो ये हो गया। भिन्न का भी कभी कभी पूछता है कि इसे आरोही क्रम और अवरोही क्रम में व्यवस्थित करने के लिए, तो अभी आप कर सकते हैं इस तरह आप छोटा बड़ा ज्ञात करके। जैसे अगर लिखा हो सात बटे पाँच और लिखा हो नौ बटे सात, तो इसमें आपको पता करना है कौन सा छोटा होगा कौन सा बड़ा होगा, तब भी आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके ये देखो उनचास हो गया, ये देखो पैंतालीस हो गया, तो आप पता कर सकते हैं कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है। ये वाला बड़ा दिख रहा है तो इसे बड़ा कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन आएंगे। अगर आरोही क्रम में करना होगा तो क्या करेंगे, आरोही क्रम में, तो आरोही क्रम में इसको पहले छोटा है इसको छोटे वाले को लिखेंगे, फिर सात बटे पाँच को लिखेंगे। अब जो ऐसे ऐसे फ्रैक्शन आएंगे उसे उसी तरह व्यवस्थित कर देंगे। या फिर अगर बोले आपको कि आरोही अवरोही क्रम में करना हो तो आप सदैव जो आपका ये हर होगा उसका L C M निकाल कर भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। जैसे L C M इसका आ गया पैंतीस, पैंतीस आ गया। अब क्या करना कि हर से भाग देना, हर से जब भाग दोगे तो पाँच सत्ते पाँच सात बार जाएगा, तो सात का ऐसे मल्टीप्लाई कर देना उनचास, ठीक। एक फ्रैक्शन और लिख दे रहा हूँ, मान लेते हैं, मान लेते हैं भाई पाँच बटे दो है, ठीक है, तीन करते हैं सॉरी। अब देखो अब क्या होगा, ये आपका तब आएगा L C M पैंतीस तिया एक सौ पाँच, ठीक, एक सौ पाँच आ गया ना। तो अब क्या करेंगे, इसे डिवाइड करके इक्कीस का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो सात, सात दूना चौदह, एक सौ सैंतालीस होगा, ये एक सौ सैंतालीस होगा, ठीक है मेरे भाई। अब देखो इससे मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह बार जाएगा, पंद्रह नमा एक सौ पैंतीस होगा। अब इससे डिवाइड करेंगे तो पैंतीस पचे एक सौ पचहत्तर। तो अब इसे आप वर्गीकरण कर सकते हैं, कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है, ठीक है। तो देखो सबसे छोटा ये वाला हो गया, तो सबसे छोटा, फिर इससे बड़ा, फिर इससे बड़ा आएगा आपका पाँच बटे तीन। तो इस तरह आप आरोही क्रम में व्यवस्थित कर सकते हैं मेरे भाई। अगर आरोही क्रम बोले तो इसी को आप उल्टा लिख देना पाँच बटे तीन, और फिर आपका हो जाएगा सात बटे पाँच, फिर आपका हो जाएगा मेरे भाई नौ बटे सात। इस तरह के क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं तो आप अच्छे से करिएगा, ठीक है। अब देखो किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में। ctet में अगर आपको पंद्रह नंबर फिक्स करना है तो इस क्लास को जरूर देखिएगा और अपने सभी दोस्तों को शेयर कीजिएगा जो ctet की तैयारी करते हैं, ठीक है मेरे भाई। तो जल्दी से जल्दी कीजिएगा, समय आपके पास कम है क्योंकि आज हो गया पाँच तारीख, तो आप जल्दी से इसे शेयर कीजिए। अब क्वेश्चन आता है ना गुणनखंडों की संख्या और गुणनखंड निकालना, तो देखो इसका मैं मेथड में बता रहा हूँ। लिखा है कि छत्तीस तीस का ये गुणनखंड नहीं है। देखो गुणनखंड क्या होता है, छत्तीस तीस है, ठीक है। गुणनखंड किसे बोलते हैं, वह सभी संख्याएँ, वह सभी संख्याएँ जिससे ये जो दी गई संख्या है डिवाइड हो जाए, यानी कि अगर हम भाग दें तो रिमाइंडर जीरो आए। जब शेषफल जीरो आए, रिमाइंडर जिसे शेषफल बोलते हैं, अगर जीरो आता है तो वह संख्या इसका गुणनखंड होगा, ठीक है। तो गुणनखंड एक, एक हमेशा होता है और एक छत्तीस तीस हमेशा होगा, और इनके बीच में वह सभी संख्या लेंगे जिससे ये डिवाइड हो जाए। या फिर निकालने का एक तर-, तरीका है, कभी कभी पूछता है गुणनखंडों की संख्या कितना होगा, तो आप पहले इसको प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेना, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन अगर आपको, इस टाइप के प्रश्न अगर आपको देखना है बहुत अच्छे से और ज़्यादा से ज़्यादा, तो आप पिछले क्लास में जाइएगा जहां मैं आपको पढ़ाया हूँ number system, या फिर आपको ब-, पढ़ाया हूँ जहाँ पर रिमाइंडर, या फिर आपको ये हो गया फ्रैक्शन हो गया, उसमें आपको ये सभी क्वेश्चन बताए हुए हैं, ठीक है। तो देखो तीन एकम तीन, तीन ना छः, तीन एकम तीन जीरो, फिर आपका ये ग्यारह से कटेगा, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह कम ग्यारह, ये हो गया एक सौ दस, फिर ग्यारह से काट दीजिए, ग्यारह, ग्यारह कम ग्यारह, ये हो गया दस, फिर पाँच से पाँच दूना दस। तो इसे अगर हम घात के रूप में लिखेंगे, जिसे बोलते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन, ठीक है, अभाज्य संख्याओं के रूप में उसे तोड़ना, तो ये हो जाएगा आपका दो गुणे तीन गुणे पाँच गुणे ग्यारह। देखो तीन एक बार है तो एक घात हो जाएगा, दो एक बार है तो एक घात हो जाएगा, पाँच एक बार है तो एक घात हो जाएगा, ग्यारह दो बार है तो इसका घात दो हो जाएगा। <clears throat> अब देखो ये जो संख्याएं हैं ये तो इसके गुणनखंड है, और, और इनके जो आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे दो तीन छः, छः से भी ये विभाज्य हो जाएगा, दो पच्चीस दस, दस से भी ये विभाज्य हो जाएगा, तो वह सभी संख्याएं ये जो इनसे मिलकर बनेंगे, जैसे छः हो गया, फिर ये दस हो गया, फिर ये आपका पंद्रह हो गया, फिर ये पचपन हो गया, ये सभी संख्याएं आपका इसका गुणनखंड होगा। किसका? छत्तीस तीस का गुणनखंड होगा। तो जो ऑप्शन में आपका होगा उसे आप टिक करके चल दीजिएगा। जैसे लिखा है नौ, तो नौ हो सकता है कि नहीं हो सकता है? तो कभी भी नौ नहीं हो सकता मेरे भाई। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि नौ में आपको दो टे तीन चाहिए। कितना तीन? दो टे चाहिए, ठीक है, लेकिन दो टे तो तीन है नहीं, एक ही तीन है, तो कभी भी ये नौ से विभाज्य हो ही नहीं सकता। अगर आप नौ से विभाज्य करेंगे तो शेषफल कुछ ना कुछ बच जाएगा। तो ये ऑप्शन आपका नहीं होगा। लिखा है कि निम्नलिखित में से कौन सा इतना का एक गुणनखंड नहीं है, तो नौ नहीं होगा। देखो दो से विभाज्य हो जाएगा, तीन से हो जाएगा, पाँच से हो जाएगा, ग्यारह से हो जाएगा, दस से हो जाएगा, छः से हो जाएगा, पंद्रह से हो जाएगा, पचपन से होगा, या फिर इनके मल्टीपल से देखो छः तीस से भी, है ना, ऐसे हो जाएगा। तो इस तरह क्वेश्चन आप लगा लीजिएगा। कभी कभी पूछता है कि गुणनखंडों की संख्या, तो गुणनखंडों की संख्या अगर ज्ञात करना हो कुल टोटल फैक्टर, टोटल फैक्टर, तो क्या करते हैं मेरे भाई, इनके जो घात होते हैं उनको एक अधिक करके आपस में मल्टीप्लाई कर देना, तो टोटल गुणनखंडों की संख्या आ जाएगा। देखो एक घात है तो दो लिख देना, एक घात है तो दो लिख देना, एक घात है तो दो लिख देना, दो घात है तो तीन लिख देना। घात से एक अधिक करके आपस में मल्टीप्लाई कीजिएगा तो देखो दो दूना चार दूना आठ, आठ त्रिके चौबीस, तो चौबीस टोटल गुणनखंड होंगे। छत्तीस सौ तीस का टोटल गुणनखंडों की संख्या चौबीस आएगा, जिसमें यहाँ पर हम आपको दिखाएं एक दो तीन चार ठे तो दिख ही रहा है इस तरह, ये हो गया पाँच छः, और भी संख्या इनके आपस में मल्टीप्लाई करके बना सकते हैं, ठीक है। अब देखो किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। एक क्वेश्चन आता है कि एक सौ लाख को निम्नलिखित रूप से जाना जाता है, है ना, तो क्या होता है एक सौ लाख? तो ये होता है संख्या पद्धति, एक होता है अंतर्राष्ट्रीय, एक होता है राष्ट्रीय, ठीक है। तो क्या होता है देखो हम बता रहे हैं आपको, आप उसी तरह करके आइएगा मेरे भाई, ठीक है। देखो पहले होता है आपका इकाई अंक, क्या होता है मेरे भाई? इकाई अंक, इकाई, फिर होता है दहाई, फिर होता है आपका सैकड़ा, फिर होता है आपका हजार, फिर होता है आपका दस हजार, ठीक है, फिर होता है आपका लाख, फिर होता है आपका दस लाख, फिर होता है आपका करोड़, ऐसे होता है, ठीक है। ये हो गया आपका भारतीय पद्धति, है ना, जो हमारे आ रहा हूँ किसका किसका क्षेत्रफल निकालते हैं इसके बारे में विस्तृत बताऊंगा। देखो एक होता है वृत्त, ठीक, एक होता है वर्ग, एक होता है आयत, ठीक, समचतुर्भुज भी लिख दे रहा हूँ, समचतुर्भुज, यहाँ तक आ रहा है, यहाँ तक आ रहा है पूरा आकृति में बना दे रहा हूँ। ये होता है ऐसे, है ना, और ये होता है चारों भुजाएं बराबर होते हैं इसके, और इसके क्या होते हैं, आमने सामने के जो भुजा होते हैं बराबर होते हैं, ठीक है। इसके आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, इसके भी भुजाएं बराबर होती हैं, लेकिन ये जो होते हैं नब्बे अंश पे नहीं होते मेरे भाई, ठीक है। विकर्ण इसके बराबर नहीं होते हैं, लेकिन एक दूसरे को बराबर बराबर भाग में काटते हैं, ठीक। ये हो गया समचतुर्भुज, ये हो गया आयत, ये हो गया वर्ग, ये हो गया वृत्त। इसे बोलते हैं, वृत्त में होता है रेडियस, क्या होता है रेडियस। तो देखो अगर इसका हम परिधि निकालें तो टू पाई आर होगा, इसे ही परिधि या यहाँ तक आ रहा है परिधि या परिमाप बोलते हैं, परिमाप, ठीक है, पेरीमीटर या फिर सर्कमफ्रेंस। तो ये होता है, देखो इसका होता है टू पाई आर होता है, और इसका क्या होता है फोर ए होता है, इसका होता है टू एल प्लस बी होता है, और इसका भी होता है फोर ए होता है, है ना। क्यों? क्योंकि इसके भुजाएं चारों बराबर। देखो परिधि और परिमाप में अंतर क्या होता है, तो अंतर कुछ भी नहीं होता है, बस उसमें एक अल्फाज है कि परिधि। तो परिधि क्या होता है, किनारे किनारे जो जितना बड़ा तार से गोला बनाया जाता है उसी तार को, जो तार की लंबाई होती है उसे हम परिधि कहते हैं या फिर परिमाप कहते हैं। तो परिमाप क्या होता है, जितना ये किनारे किनारे वाला माप है इसका, उसे ही परिमाप कहते हैं मेरे भाई। अगर मान लेते हैं कि कोई तार है उसे मोड़कर एक वर्ग बनाया गया है, तो जितना लंबा तार है वही उसका क्या है, परिमाप है, ठीक। जैसे आप कपड़ा सिलाने जाते हैं तो दर्जी क्या करता है, तो आपका परिमाप लेता है, माप लेता है, आपके चारों तरफ कितने कपड़े आए, ठीक है। जैसे कास्ट, क्योंकि हम लोग थ्री डी हैं तो हम लोग हम लोगों का क्या वो निकालता है, तो हम लोगों का वो निकालता है कर्व सरफेस एरिया, जिसे बोलते हैं वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। ये हो गया आपका आयत। तो आयत में जितना लंबा ये तार जैसे ये यूज किया गया उसे बोलते हैं परिधि। और ये परिधि क्या होता है, तो लंबाई और चौड़ाई को जोड़ देंगे। कैसे, ये देखो लंबाई जो सेम सेम है इसको दो बार जोड़ेंगे तो टू एल हो गया। ये चौड़ाई आपका देखो सेम सेम है तो इसको दो बार जोड़ेंगे तो टू बी हो गया। तो दो कॉमन करके ऐसे बाहर कर लीजिए। ये, ये देखो अगर ए है, ए है, ए है तो ये चार ए है तो चार ए हो गया, ठीक है। ये टू पाई आर हो गया। पाई नियतांक होता है जिसका मान होता है बाईस बटे सात, ठीक है। अब देखो क्षेत्रफल क्या होता है, क्षेत्रफल इसका होता है पाई आर स्क्वायर, इसका होता है ए स्क्वायर, जो भुजा होता है उसी का स्क्वायर कर देंगे तो वर्ग का क्षेत्रफल आ जाएगा। इसका होता है एल इंटू बी होता है, ठीक है। इसका भी होता है, इसका तो वन बाई टू और D one into D two. D one D two क्या है, डी वन डी टू इसके विकर्णों की विकर्ण की माप है, ठीक है। तो विकर्ण निकालने के लिए आप पाइथागोरस का प्रमेय लगाइएगा। पाइथागोरस का प्रमेय क्या होता है वो भी मैं बता दूं। तो पाइथागोरस का प्रमेय होता है कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर और प्लस आधार का स्क्वायर, ठीक है। तो इस तरह से आप लगा लीजिएगा। अगर मैं जिस दिन मेंसुरेशन पढ़ाऊंगा तो इससे विस्तृत रूप से बताऊंगा आपको, ठीक है। तो इस टाइप के अगर क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए तो आप निकाल लीजिएगा। जैसे कि एक क्वेश्चन लिखा है कि एक वर्ग की भुजा पैंतीस पाँच सेंटीमीटर है, यदि इस वर्ग की भुजा दोगुनी कर दी जाए तो नया क्षेत्रफल कितना गुना हो जाएगा। तो देखो <clears throat> जब क्षेत्रफल को, हाँ एक चीज़ मैं बता दूं आपको, अगर अगर ये चीज़ कहाँ मैं बताऊं आपको, ये नोट कर लीजिएगा आप, ठीक है, आप नोट कर लीजिए, फिर मैं बता रहा हूँ आपको। परिधि और आयत में वर्ग जैसे जब स्क्वायर करते हैं या दो गुना तीन गुना करते हैं तब कैसे कितना गुना बढ़ता है, तो मैं बता रहा हूँ आपको। देखो जैसे जैसे देखो चाहे वर्ग हो चाहे वृत्त हो, ठीक है, चाहे आयत हो या फिर हो समचतुर्भुज या फिर चतुर्भुज हो, ठीक है, अगर इसका परिधि हो या परिमाप, परिधि परिमाप या भुजा हो, या फिर आपका इसमें विकर्ण हो या इसका विकर्ण हो या फिर इसका विकर्ण हो, या फिर देखो त्रिभुज का त्रिज्या भी होता है ना, त्रिज्या हो या फिर इसका व्यास हो। चलो इतना चीज़ें में अगर परिवर्तन करेंगे तो क्षेत्रफल में क्या प्रभाव पड़ेगा। देखो क्षेत्रफल पे देखो, अगर हम इसे दो गुना करेंगे, दो गुना करेंगे किसको, भुजा को कर दें, परिधि को कर दें, परिमाप को कर दें दो गुना, तो इसका क्षेत्रफल कितना गुना हो जाएगा, चार गुना। कितना हो जाएगा, चार गुना, ठीक है। हमेशा इसका वर्ग करेंगे, किसका, इसका वर्ग करेंगे उतना गुना आपका क्षेत्रफल हो जाएगा। जो भी क्वेश्चन पूछे, जैसे पूछा है आपका एक क्वेश्चन है कि भुजा दोगुनी कर दी जाए तो नया क्षेत्रफल कितने गुना हो जाएगा, तो हमेशा कितना गुना होगा मेरे भाई, चार गुना होगा। कितना, चार गुना होगा। कोई भी हो, आपका आयत हो, वर्ग हो, समचतुर्भुज हो, चतुर्भुज हो, यानी कि टू डी के जितने भी होते हैं, अगर आप उनके भुजा में, परिधि में, परिमाप में, विकर्ण में या त्रिज्या में जितना भी गुना आप करें तो उसका वर्ग के गुना के बराबर क्षेत्रफल बढ़ जाएगा। जैसे एक बटे दो अगर आप कर रहे हैं, इतना गुना कर रहे हैं, तो ये क्या होगा, तो एक बटे दो का वर्ग होगा। एक बटे दो का वर्ग जब करेंगे तो एक बटे चार गुना क्षेत्रफल बढ़ जाएगा मेरे भाई। क्या बढ़ जाएगा, क्षेत्रफल, ठीक है। तो ऐसे आप लगा सकते हैं। परसेंटेज में भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये वाले क्लास में मेंसुरेशन में अच्छे से बताऊंगा। आज ctet का आपको एग्जाम देना है तो इसे पास करने के लिए ये तरीके इतना बहुत काफ़ी है। इस टाइप के क्वेश्चन है तो आप कर लीजिएगा, ठीक है। <clears throat> लंबे लंबे तरीके से लगाना नहीं है। जैसे देखो बढ़ते हुए क्रम में भिन्नों के समूह का चयन कीजिए। हमने आपको बताया था भिन्न का छोटा बड़ा कैसे ज्ञात करते हैं। और एक चीज़ ये भी मैंने बताया था पिछले क्लास में, जो हमारे लॉन्ग वीडियो है उसमें हमने बताया था कि भिन्न में छोटा बड़ा एक ज्ञात करने का एक तरीका ये होता है कि अगर आपका ये नीचे वाला या फिर अगर आपका अगर आपका ये जो हर है, अरे अंश है, सॉरी अंश जो अगर आपका सेम सेम है, यहाँ भी साथ है, तो छोड़ो, तो इसमें अगर छोटा बड़ा ज्ञात करना हो तो कैसे करते हैं। अगर आपका अंश सेम है और जो हर बड़ा है वह भिन्न सबसे छोटा होगा, छोटा होगा, ठीक है। और अगर जो छोटा होगा हर, अरे हर, वह हो जाएगा बड़ा, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा, ठीक है। तो इस तरह आप भिन्न का छोटा बड़ा ज्ञात कर सकते हैं इसे बेहतरीन। तो आप देखना मत भूलिएगा। और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और उनको बता दीजिए कि math में और ctet में अगर math में आपको पंद्रह में पंद्रह नंबर लाना है तो आप reasoning and Math Wallah ज्वाइन कीजिए और वहाँ पर अच्छी अच्छी बेहतरीन क्लासें देखिए। और मेरे साथी, अगर आपको जो मैं क्वेश्चन बताया था आपका number system से जितने भी क्वेश्चन आते हैं फ्रैक्शन से, तो आप लोग पुरानी वीडियो मेरी देख लीजिएगा, वहाँ से बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन मैं आपको बताया हूँ, वहाँ पे आप देखकर एक बार कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो अच्छा है कि नहीं अच्छा है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।